श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, सुबह का जो समय होता है, सुबह को समय को एक नई शुरुआत कहा जाता है। सुबह के समय को एक नया दिन कहा जाता है। इसी के साथ ही दोस्तों कहा जाता है कि अगर कोई भी व्यक्ति सुबह उठते ही किसी भी कार्य को करता है, किसी भी चीज़ के बारे में सोचता है, यानी कि सुबह उठते ही हर व्यक्ति की, हर मनुष्य की एक नई दिनचर्या शुरू हो जाती है। लेकिन दोस्तों अगर कहा जाए कि सुबह उठते ही कुछ उपाय करने से, कुछ कार्य करने से भी व्यक्ति का दुर्भाग्य, निर्धनता दूर होती है और व्यक्ति को अपने जीवन में अनेकों प्रकार की सफलताएं प्राप्त हो सकती हैं, मात्र सुबह उठते ही कुछ यानी कि कुछ कार्य को करने से, कुछ प्रयोग करने से। दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि सुबह उठते ही किन कार्य को करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, जीवन की दुर्भाग्य और गरीबी को दूर किया जा सकता है। इसी तरह दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे, हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिख दे। माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके ऊपर हमेशा बना रहेगा, आपकी जीवन की गरीबी निर्धनता को माँ लक्ष्मी दूर करेंगी। दोस्तों सुबह यानी कि प्रातः का जो समय होता है, इस समय को बहुत ही शुभ माना गया है। इस समय के साथ दिन की एक नई शुरुआत होती है। साथ ही दोस्तों शास्त्रों में बताया गया है कि अगर सुबह उठते ही कुछ किन उपायों को करने से, कुछ कार्य को करने से भी माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त किया जा सकता है। इसी के साथ ही दोस्तों अगर आप लोग सुबह उठते ही अपनी हथेलियों को देखते हो और हथेलियों को देखकर माँ सरस्वती का, माता लक्ष्मी का ध्यान करते हो, माता लक्ष्मी का जो भी आपको मंत्र आता हो उसका स्मरण करते हो, या फिर जो भी आपका पूज्य देवता है उसका स्मरण करते हो, तो कहा जाता है कि व्यक्ति का जो दिन होता है वह अच्छा जाता है। उस दिन व्यक्ति को अच्छी हर कार्य में सफलता प्राप्त होती है। मन से, धन से और तन से, तीनों तरह से ही व्यक्ति को शांति प्राप्त होती है। इसी के साथ ही उसे माता लक्ष्मी का भी आशीर्वाद प्राप्त होने लगता है और उसे व्यक्ति को किसी भी कार्य में एक बाहर की अनुभूति नहीं होती है। इसी के साथ ही दोस्तों ये भी कहा गया है कि सुबह उठने के बाद ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करें, भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करने से भी व्यक्ति की कुंडली में सूर्य की मजबूती होती है, जिससे व्यक्ति का कोई भी कार्य अटका होता है वह पूरा होता है और व्यक्ति को अपने हर कार्य में सफलता प्राप्त होने लगती है। ये कहा जाता है कि ऐसा करने से व्यक्ति की कुंडली में सूर्य मजबूत होता है और उसे अपने जीवन की तमाम तरह की बाधाओं से भी छुटकारा मिलता है और उसका जो भी कार्य होता है बनता चला जाता है। इसी प्रकार दोस्तों आप लोग भी इन कार्य को जरूर करें, आपके जीवन की सभी प्रकार की समस्या हल होंगी। और वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें।